Hey guys, I welcome you all to GS and Law. हाल ही में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने section 21A of Hindu Marriage Act के ऊपर अपना एक डिसीजन दिया है ऑन 6 नवंबर 2020। केस का नाम है shruti kaushal bisht versus Kaushal R Bisht. ये पूरा मामला ट्रांसफर पिटीशन से रिलेटेड है। आइए समझने की कोशिश करते हैं कि Hindu Marriage Act में ट्रांसफर पिटीशन के बारे में क्या कहा गया है। अब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को देखने से पहले हम section 21A of Hindu Marriage Act को देख लेते हैं। इसमें कोर्ट की power to transfer certain petitions दी गई है। सबसे पहले इसमें क्लॉज वन में ये दिया गया है कि कौन-कौन से पिटिशंस इस सेक्शन के अंतर्गत एंटरटेन की जाएंगी। इसमें वो पिटिशंस आएंगी जिसमें जुडिशियल सेपरेशन के लिए प्रे किया गया है या फिर डाइवोर्स के लिए प्रे किया गया है। Judicial separation under section 10 of Hindu Marriage Act और divorce under section 13 of Hindu Marriage Act. इन दोनों ही सेक्शंस को आप ध्यान रखिएगा। इसके अलावा जिस भी केस में क्रॉस पिटिशंस दायर की गई हैं, इधर in the same district court और in a different district court या फिर सेम स्टेट और डिफरेंट स्टेट, ऐसी पिटिशंस को भी इसी सेक्शन के अंतर्गत एंटरटेन किया जाएगा। अब सबसेक्शन वन में हमने कॉज पढ़ा जिसका इफेक्ट सबसेक्शन टू में दिया गया है। इसके पॉइंट ए के हिसाब से जहां पर पिटिशंस सेम डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में प्रेजेंट की गई हैं, वहां पर दोनों ही पिटिशंस साथ में ट्राई की जाएंगी by the same district court. जहां पर दो अलग-अलग पिटिशंस दो डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में फाइल की गई हैं, उस केस में जो पिटिशन बाद में दायर की गई है उसको अर्लियर पिटिशन वाली डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा और उसके बाद दोनों ही पिटिशंस साथ में सुनी जाएंगी। इसी को और ज्यादा क्लैरिफाई करने के लिए आगे सबसेक्शन थ्री में दिया गया है कि जहां पर भी क्लॉज टू बी अट्रैक्ट होता है उसमें क्या होगा। क्लॉज थ्री के अंतर्गत कोर्ट और गवर्नमेंट दोनों को ही पावर दी गई है। जहां पर भी कोर्ट या फिर गवर्नमेंट को सीपीसी के अंतर्गत पावर है फॉर ट्रांसफरिंग एनी सूट और प्रोसीडिंग, उस केस में लेटर पिटिशन को अर्लियर पिटिशन वाली डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। सिर्फ यहाँ पर यह चीज देखी जाएगी कि ऐसा ट्रांसफर करने वाले अथॉरिटी के पास सीपीसी के अंतर्गत transfer of petition की पावर थी या फिर नहीं। अब इस केस में हस्बैंड और वाइफ दोनों ने ही केस के ट्रांसफर के लिए अप्लाई किया था। हाउएवर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने वाइफ की ट्रांसफर पिटीशन को अलाउ कर दिया और जो केस पुणे में चल रहा था उसको दिल्ली ट्रांसफर कर दिया। इसके पीछे कोर्ट ने तर्क दिया कि वाइफ की कोई भी इंडिपेंडेंट सोर्स ऑफ इनकम नहीं है कि वो केस के रिगार्डिंग ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस को मीट आउट कर सके। अब इस बात पे ध्यान दीजिएगा कि कोर्ट ने यह कहा कि जो फ्रेज है the petition presented later under section 21A clause 2B, उसमें petition for restitution of conjugal rights include नहीं होती, जो कि सेक्शन नाइन में दिया गया है। फैक्ट्स की बात करें तो दोनों पार्टीज के बीच में शादी 2015 में हुई थी और पति पत्नी जनवरी 2019 से अलग-अलग रहने लगे थे और कुछ ही दिन बाद यानी कि मई 2019 में हस्बैंड ने एक Divorce Petition फाइल की in the family court of Pune.
पिछले साल जुलाई में ही वाइफ ने ट्रांसफर पिटीशन डाल दी और साथ ही साथ एक रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स की भी पिटीशन डाली इन साकेत फैमिली कोर्ट, यानी कि सब्जेक्ट मैटर सेम हो गया, that is restitution of conjugal rights. इसके बाद हस्बैंड ने भी एक ट्रांसफर पिटीशन डाल दी कि जो दिल्ली में केस चल रहा है उसको पुणे ट्रांसफर कर दिया जाए। वाइफ ने यहाँ पर यह कहा कि उनकी कोई इंडिपेंडेंट सोर्स ऑफ इनकम नहीं है और हस्बैंड भी उनको मेंटेनेंस पे नहीं कर रहे and hence she is entitled to get the divorce petition transferred to New Delhi और रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स की जो पिटीशन है उसी के साथ Divorce Petition भी सुन ली जाए। हस्बैंड ने कहा कि उनकी जो Divorce Petition थी वो सबसे पहले दायर की गई थी और इसी वजह से his case is covered under section 21A 2B of Hindu Marriage Act और इसीलिए पिटीशंस को पुणे ट्रांसफर करना चाहिए। हस्बैंड ने यह भी बताया कि he can bear travel expenses of the wife. साथ ही साथ ये भी स्टेट किया कि उनके फादर और मदर की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है और इसी वजह से हस्बैंड अपने पेरेंट्स को अकेले छोड़ के दिल्ली ट्रैवल नहीं कर सकते। अब कोर्ट ने हस्बैंड के कंटेंशन को गलत पाया कि क्योंकि उन्होंने Divorce Petition पहले फाइल की थी, इस वजह से he is covered under section 21A of Hindu Marriage Act. Court ने कहा कि सबसेक्शन 2 का कोई इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है because it is dependent upon subsection 1। ध्यान दीजिएगा कि सबसेक्शन 1 में दो टाइप्स ऑफ पिटिशंस की बात की गई है। एक तो ऐसी पिटीशन जिसमें decree for judicial separation pray किया गया हो अंडर सेक्शन 10 और दूसरा divorce petition under section 13। Present case section 21A में कवर इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि वाइफ ने क्रॉस Divorce Petition फाइल नहीं की है। No doubt divorce petition section 21A में कवर्ड है, बट सिर्फ हस्बैंड ने ही Divorce Petition फाइल की है। क्रॉस पिटीशन का केस वो रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स का है। इसी बात को आगे कोर्ट ने एक्सप्लेन किया है। इसके बाद कोर्ट ने उस कंटेंशन को डील किया जहां पे हस्बैंड ने यह कहा था कि वो वाइफ के ट्रैवल एक्सपेंसेस को बियर कर लेंगे। इस पे कोर्ट ने यह कहा कि हस्बैंड का ये जो कंटेंशन है इससे पता चलता है कि he is not disputing the fact कि वो वाइफ को मेंटेनेंस प्रोवाइड नहीं कर रहे। ऐसे में जो उनका ऑफर है वो सीरियस नहीं लगता। अब बात यह भी है कि अगर हस्बैंड वाइफ के ट्रैवल एक्सपेंसेस को बियर कर सकते हैं तो he can bear his own expenses of travel. इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए अल्टीमेटली कोर्ट ने कहा कि जो पुणे में Divorce Petition फाइल की गई है उसको फैमिली कोर्ट साकेत में ट्रांसफर कर दिया जाए and it shall be heard with the petition of restitution of conjugal rights under section 9 of Hindu Marriage Act. तो ये था हमारा एनालिसिस सुप्रीम कोर्ट के उस जजमेंट का जिसमें transfer of petition और section 21A of Hindu Marriage Act के बारे में बात की गई है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो का PDF आपको हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगा। और हाँ, please don't forget to like, share and subscribe. Thank you. जय हिंद।